Hello friends, welcome back to Edu Hub. Edu Hub online classes के अंदर आपका स्वागत है दोस्तों। आज का जो हमारा टॉपिक है फ्रेंड वो है बांसवाड़ा जिला। आज हम बांसवाड़ा जिला के ऊपर डिस्कस करेंगे। हमारा जो ये क्लास जो चल रही है दोस्तों वो है राजस्थान जिला दर्शन की। हम राजस्थान जिला दर्शन की क्लास में आज बांसवाड़ा जिले के ऊपर हम डिस्कस करेंगे दोस्तों। ठीक है, तो हम बांसवाड़ा जिले को डिस्कस करने के लिए दोस्तों हमने कुछ पॉइंट बनाए हैं। हम उन पॉइंटों के ऊपर ही इस पूरे बांसवाड़ा जिले का जो है दर्शन करेंगे या इस जिले का सफर स्टार्ट करेंगे। तो आओ दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं बांसवाड़ा जिले का सफर। मैं चाहता हूं दोस्तों आप मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहे, तभी आपको ये बांसवाड़ा जिला जो है कंप्लीट हो जाएगा। आपको आज एक बार ही इस जिले को पढ़ना है। इस जिले से रिलेटेड जितने भी फैक्ट हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें बन के आती है या जो भी क्वेश्चन जो है एग्जाम के अंदर आ सकते हैं, उन सब का इसके अंदर समावेश है। वो सारा आपका आज ही क्लियर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, स्टार्ट करते हैं बांसवाड़ा की स्थापना। पहले हम देखेंगे फ्रेंड्स कि बांसवाड़ा जो जिला है उसकी स्थापना कैसे हुई है। ठीक है, फिर बांसवाड़ा के उपनाम क्या क्या हैं, बांसवाड़ा के जो भी स्थान है यहाँ पर स्थान विशेष के ऊपर हमारा डिस्कशन रहेगा। बांसवाड़ा की नदियों के ऊपर हम डिस्कस करेंगे। बांध परियोजनाएं जो है बांसवाड़ा में उनके ऊपर हमारा डिस्कशन रहेगा दोस्तों। बांसवाड़ा के जो भी उद्योग हैं हम उनके ऊपर डिस्कस करेंगे। बांसवाड़ा की जो कृषि विशेष है उनके ऊपर हमारा डिस्कशन रहेगा। बांसवाड़ा की खनिज क्षेत्र जो है उनके ऊपर भी हम डिस्कस करेंगे। और जो बांसवाड़ा से लेकर इंपॉर्टेंट फैक्ट या नवीनतम तथ्य निकल कर आते हैं दोस्तों उनके ऊपर भी हम डिस्कशन करेंगे। ठीक है, तो अगर हमें बांसवाड़ा जिला पढ़ना है दोस्तों तो ये जो पॉइंट्स मैंने बनाए हैं इन पॉइंट्सों के ऊपर हम डिस्कस करेंगे, आपका ये जिला पूरा कंप्लीट हो जाएगा। क्या क्या देखेंगे? बांसवाड़ा की स्थापना, बांसवाड़ा का उपनाम, बांसवाड़ा का स्थान विशेष, बांसवाड़ा की नदियां, बांसवाड़ा के जो बांध परियोजनाएं हैं उनके बारे में, बांसवाड़ा के उद्योग, कृषि विशेष, खनिज क्षेत्र और जो नवीनतम तथ्य हैं उनके बारे में हम देखेंगे। ठीक है, ये जैसे कंप्लीट होगा तो आपका बांसवाड़ा जिला कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों। तो हम स्टार्ट करते हैं बांसवाड़ा की स्थापना से लेकर। बांसवाड़ा की स्थापना जगमाल द्वारा किया गया। जगमाल कौन था? महारावल उदय सिंह का जो पुत्र है वो है जगमाल, और जगमाल ने जो है बांसवाड़ा की स्थापना की है। ठीक है, आपको ये चीज ध्यान रखना है दोस्तों। जो महारावल उदय सिंह है इनके दो पुत्र थे, एक थे डूंगर सिंह और दूसरे थे ये जगमाल। डूंगर सिंह ने डूंगरपुर की स्थापना की और जगमाल द्वारा बांसवाड़ा की स्थापना किया गया। ठीक है, तो बांसवाड़ा की स्थापना से रिलेटेड जो फैक्ट निकल कर आता है वो क्या है दोस्तों? महारावल उदय सिंह के जो पुत्र थे जगमाल, जगमाल ने बांसवाड़ा की स्थापना की है।
बांसवाड़ा को पहले बांसिया भील की ढानी के नाम से जाना जाता था। बांसवाड़ा का जो प्रथम शासक कौन हुआ? जगमाल थे। ठीक है, अब देखो वागड़ प्रदेश। वागड़ प्रदेश किसको कहा जाता है दोस्तों? डूंगरपुर और बांसवाड़ा का जो क्षेत्र है उसको वागड़ प्रदेश कहते हैं। अगर वागड़ प्रदेश की बात की जाए तो वागड़ प्रदेश जो है वो डूंगरपुर और बांसवाड़ा के क्षेत्र को वागड़ प्रदेश कहा जाता है। और वागड़ प्रदेश की स्थापना सामंत सिंह ने की थी दोस्तों। ठीक है, तो आपका जो ये वागड़ की जो स्थापना है ये हमने अभी क्लियर कर लिया। बांसवाड़ा की स्थापना से रिलेटेड हमने अभी जो फैक्ट देखे हैं उसको हम एक बार रिव्यू कर लेते हैं। बांसवाड़ा की स्थापना महारावल उदय सिंह के पुत्र जगमाल द्वारा किया गया। महारावल के दो पुत्र थे, एक था डूंगर सिंह, दूसरा था जगमाल। डूंगर सिंह ने डूंगरपुर की स्थापना की और जगमाल ने बांसवाड़ा की स्थापना की है दोस्तों। क्लियर। बांसवाड़ा को बांसिया भील की ढानी के नाम से जाना जाता था। किस नाम से? बांसिया भील की ढानी के नाम से। बांसवाड़ा के प्रथम शासक जो थे वो थे जगमाल। और अब एक चीज इंपॉर्टेंट ये है दोस्तों, वागड़ प्रदेश क्या है? बांसवाड़ा और डूंगरपुर दोनों को जोड़कर जो प्रदेश बना है वो है वागड़ प्रदेश। बांसवाड़ा और डूंगरपुर दोनों को जोड़कर जो प्रदेश बना उसको वागड़ प्रदेश कहा जाता है दोस्तों। ठीक है, अब हम बात करेंगे बोली। बोली कौन सी बोली जाती है यहाँ पर? ये वागड़ प्रदेश है तो वागड़ी बोली बोली जाएगी। ठीक है, कौन सी बोली? बागड़ी बोली बोली जाएगी। वागड़ प्रदेश के अंदर दोस्तों बागड़ी बोली बोली जाती है। नृत्य, धाड़ नृत्य जो है यहाँ का प्रसिद्ध है। मेला, घोटिया अंबा का जो मेला व त्रिपुरी सुंदरी का जो मेला है वो यहाँ का प्रसिद्ध है। कौन सा मेला? घोटिया अंबा का मेला और त्रिपुरी सुंदरी का जो मेला है वो यहाँ का प्रसिद्ध है। कर्क रेखा जो है वो बांसवाड़ा से गुजरती है। बांस के पेड़ की अधिकता के कारण जो है इसका नाम बांसवाड़ा पड़ा। ठीक है दोस्तों, तो अब यहाँ तक क्लियर हो गया है। अब देखो बांसवाड़ा की जो स्थापना है वो जगमाल द्वारा किया गया है। बांसवाड़ा और जगमाल कौन है? महारावल उदय सिंह के पुत्र जगमाल द्वारा बांसवाड़ा की स्थापना की गई है दोस्तों। ठीक है, अब हम बात करेंगे बांसिया भील की ढानी के नाम से भी बांसवाड़ा को जाना जाता था। बांसवाड़ा के प्रथम शासक जगमाल है। वागड़ प्रदेश, डूंगरपुर और बांसवाड़ा के क्षेत्र को वागड़ प्रदेश कहा जाता है। यहाँ पे जो बोली बोली जाती है दोस्तों वो भी है बागड़ी बोली। कौन सी बोली? बागड़ी बोली। नृत्य, कौन सा नृत्य किया जाता है यहाँ पर? धाड़ नृत्य किया जाता है। मेला कौन सा लगता है? घोटिया अंबा का मेला व त्रिपुरी सुंदरी का मेला लगता है। कौन सा मेला है? घोटिया अंबा का मेला और त्रिपुरी सुंदरी का जो मेला है वो यहाँ पर भरता है। कर्क रेखा जो है वो यहाँ से गुजरती है।
बांस के पेड़ की अधिकता के कारण इसका नाम बांसवाड़ा पड़ा। बांस के पेड़ की अधिकता थी बांसवाड़ा के अंदर, इसलिए ही बांसवाड़ा जिले का नाम बांसवाड़ा पड़ा है। ठीक है, तो ये क्लियर हो गया। यहाँ पर बोली जो है वागड़ी बोली, नृत्य धार नृत्य, दो मेले प्रसिद्ध है, घोटिया अम्बा का मेला और त्रिपुरी सुंदरी का मेला। घोटिया अम्बा का मेला और त्रिपुरी सुंदरी का जो मेला है ये यहाँ का प्रसिद्ध मेला है। कर्क रेखा यहाँ से गुजरती है और बांस की अधिकता होने के कारण बांसवाड़ा पड़ा। अब हम बांसवाड़ा के उपनाम के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों। तो हम क्या क्या देख रहे हैं कि पहला आता है आदिवासियों का शहर कहा जाता है बांसवाड़ा को, मानसून का प्रवेश द्वार कहा जाता है। उसके बाद है राजस्थान की छोटी काशी कहा जाता है। उसके बाद है 100 दीपों का शहर कहा जाता है। तो ये जो है ये बांसवाड़ा के उपनाम है दोस्तों। अब हम जो है बांसवाड़ा के स्थान विशेष के ऊपर डिस्कस करेंगे। ठीक है दोस्तों, हमने अभी देखा है बांसवाड़ा की स्थापना और बांसवाड़ा के उपनाम, इन दोनों पॉइंटों को हमने एकदम क्लियर कर लिया है। बांसवाड़ा की स्थापना महारावल उदय सिंह के जो पुत्र है जगमाल द्वारा किया गया है। वागड़ प्रदेश किसे कहते हैं? डूंगरपुर प्लस बांसवाड़ा के क्षेत्र को वागड़ प्रदेश। यहाँ की बोली बागड़ी बोली, मेला घोटिया अंबा का मेला और त्रिपुरी सुंदरी का मेला। कर्क रेखा जो है वो बांसवाड़ा से गुजरती है। बांस के पेड़ों की अधिकता के कारण इसका नाम बांसवाड़ा पड़ा। बांसवाड़ा के उपनाम आदिवासियों का शहर, मानसून का प्रवेश द्वार, राजस्थान की छोटी काशी और 100 दीपों का शहर कहलाता है। बांसवाड़ा के स्थान विशेष, तो पहला आता है अर्थुना। अर्थुना क्या है? परमार शासकों की राजधानी अर्थुना थी। जो परमार शासक थे उनकी राजधानी क्या थी? अर्थुना थी। इसलिए जो है अर्थुना एक विशेष प्रसिद्ध स्थान है। तो आपको अर्थुना के बारे में इतना सा ध्यान रखना है फ्रेंड, जो परमार शासक थे उनकी राजधानी अर्थुना थी। फिर आता है 56 का मैदान। बांसवाड़ा व प्रतापगढ़ में माही के बहाव क्षेत्र को 56 का मैदान कहा जाता है। हमने प्रतापगढ़ जिला पूरा पढ़ लिया है दोस्तों, वो आपको राजस्थान जिला दर्शन की Playlist में मिल जाएगा, आप वहां पर जाके प्रतापगढ़ को पूरा स्टडी कर सकते हैं दोस्तों। अब हम बात कर रहे हैं 56 का मैदान। बांसवाड़ा व प्रतापगढ़ के जो माही के प्रतापगढ़ में माही नदी के जो बहाव क्षेत्र है उसी को ही 56 का मैदान कहा जाता है। कहाँ कहाँ पे? बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ में माही नदी के बहाव क्षेत्रों को 56 का मैदान कहा जाता है। कांठल, बांसवाड़ा प्लस प्रतापगढ़, बांसवाड़ा प्लस प्रतापगढ़ के माही नदी के किनारे का जो क्षेत्र है वो कांठल कहलाता है। वो क्या कहलाता है? कांठल कहलाता है। क्यों, कौन सा? बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ के माही नदी के किनारे का क्षेत्र। माही नदी जो है बांसवाड़ा प्रतापगढ़ से जो बह रही है उसके किनारे का जो क्षेत्र है उसको कांठल कहा जाता है दोस्तों। ठीक है, तो हम देख रहे हैं राजस्थान बांसवाड़ा के स्थान विशेष के बारे में। तो इसमें पहला है अर्थुना, परमार शासकों की राजधानी अर्थुना थी। दूसरा हमने पढ़ा 56 का मैदान। बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ में जो माही नदी निकलती है, माही नदी का जो बहाव क्षेत्र है, जो बहने वाला क्षेत्र है, उसी को ही 56 का मैदान कहा जाता है। फिर है कांठल। कांठल क्या है? बांसवाड़ा प्लस प्रतापगढ़, बांसवाड़ा प्लस प्रतापगढ़ के माही नदी के किनारे का जो क्षेत्र है फ्रेंड, वो कांठल कहलाता है। क्या कहलाता है? कांठल कहलाता है। फिर बात करते हैं तलवाड़ा। यहाँ के सूर्य मंदिर व लक्ष्मी नारायण मंदिर प्रसिद्ध है। तलवाड़ा जो है यहाँ का सूर्य मंदिर और लक्ष्मी नारायण मंदिर प्रसिद्ध है। यहाँ पर त्रिपुरा सुंदरी, जिसे तुरई माता या तुरताई माता भी कहते हैं, उनका मंदिर भी है। ठीक है, तो कहाँ पे है तुरताई माता का मंदिर? तलवाड़ा बांसवाड़ा के अंदर। देखो तलवाड़ा जो है यहाँ पर सूर्य मंदिर और लक्ष्मी नारायण मंदिर प्रसिद्ध है। यहाँ पर आपको एक सूर्य मंदिर भी मिलेगा और लक्ष्मी नारायण मंदिर भी मिलेगा, वो यहाँ का प्रसिद्ध है। और यहाँ पर त्रिपुरा सुंदरी, जिसे तुरतई माता या तुरई माता कहते हैं, उनका मंदिर भी यहाँ पर है। कहाँ पर? तलवाड़ा के अंदर। अब हम बात करते हैं कल्ला जी का मेला। कल्ला जी का मेला बांसवाड़ा जिले में कल्ला जी के 100 मंदिर हैं। बांसवाड़ा ही एक ऐसा जिला है जहां पर कल्ला जी के 100 मंदिर मिल जाएंगे। मेला नवरात्रा से पहले रविवार को मेला लगता है। नवरात्रा जैसी आने लगती है, नवरात्रा से पहले जो रविवार आएगा उसमें मेला लगता है। और गोपीनाथ का जो गढ़ा गांव है वहां पर मेला लगता है। कहाँ पर? गोपीनाथ का गढ़ा गांव में। ठीक है, कल्ला जी का मेला, कल्ला जी का मेला जो है बांसवाड़ा जिले में कल्ला जी के 100 मंदिर है। मेला नवरात्रा के पहले रविवार को मेला लगता है। गोपीनाथ का गड्ढा गांव जो है इसके लिए प्रसिद्ध है। फिर हम बात करेंगे कुशलगढ़। कुशलगढ़ में सूर्य की किरणें 21 जून को सीधी गिरती है। कुशलगढ़ क्षेत्र में सूर्य की किरणें 21 जून को सीधी गिरती है। ठीक है, फिर है भावनपुरा, संत अब्दुल्ला पीर की दरगाह। संत अब्दुल्ला पीर की दरगाह कौन सा है? भवानपुरा है, उसको भवानपुरा कहा जाता है। अब्दुल्ला पीर की जो दरगाह है उसको भवानपुरा कहा जाता है। अब हम बात करें घोटिया अंबा। इस जगह का संबंध महाभारत काल से है। पांडवों ने कृष्ण की सहायता से 8000 ऋषियों को यहाँ पर भोजन कराया था।
सबसे बड़ा मेला चैत्र अमावस्या को लगता है। घोटिया अम्बा का मेला बहुत बड़ा मेला है बांसवाड़ा का, और ये मेला जो है वो चैत्र अमावस्या को लगता है। ठीक है, तो घोटिया अम्बा के लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट है? इस जगह का संबंध महाभारत काल से है। पांडवों ने यहाँ पर 8000 ऋषियों को भोजन कराया था, और किसकी सहायता से? श्री कृष्ण की सहायता से। ठीक है, ये सबसे बड़ा मेला है और चैत्र अमावस्या को भरा जाता है। अब नेक्स्ट है मानगढ़ धाम मेला, मानगढ़ पहाड़ी में है। मानगढ़ धाम मेला महानगढ़ पहाड़ी में है। भील जनजाति के सर्वाधिक लोग आते हैं। ये आदिवासियों का मेला है। भानगढ़ धाम मेला भानगढ़ पहाड़ी में है। भानगढ़ धाम मेला कहाँ पर है दोस्तों? भानगढ़ पहाड़ी में है। भील जनजाति का सर्वाधिक लोग यहाँ पर आते हैं और ये आदिवासियों का मेला है। क्लियर है दोस्तों? एक बार हम इसका क्विक रिव्यू कर लेते हैं जिससे हमने अभी जो पढ़ा है वो और स्ट्रांग हो जाए। तलवाड़ा, तलवाड़ा में है सूर्य मंदिर और लक्ष्मी नारायण मंदिर। सूर्य मंदिर और लक्ष्मी नारायण मंदिर है। यहाँ पर त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर भी है, जिसको तुराई माता या तुरताई माता भी कहते हैं। ठीक है, तलवाड़ा के अंदर सूर्य और लक्ष्मी नारायण मंदिर तो है ही, उसके साथ में त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर भी है, जिसको तुरताई या तुरई माता कहा जाता है। कल्ला जी का मेला, बांसवाड़ा जिले में कल्ला जी के 100 मंदिर बने हुए हैं। मेला, कल्ला जी का जो मेला है वो नवरात्रा से ठीक पहले रविवार को मनाया जाता है। गोपीनाथ का गड्ढा गांव, और ये गांव कौन सा है? गोपीनाथ का गड्ढा गांव। ठीक है, अब हम बात करेंगे कुशलगढ़। कुशलगढ़ क्यों प्रसिद्ध है? कुशलगढ़ में 21 जून को सूर्य की जो है वो सीधी रेखा गिरती है। कहाँ पर? कुशलगढ़ में। बांसवाड़ा का जो कुशलगढ़ तहसील है वहां पर जो क्या होता है, सूर्य की किरणें 21 जून को सीधी गिरती है। भवानपुरा संत अब्दुल्ला पीर की दरगाह है। संत अब्दुल्ला पीर की दरगाह भवानपुरा। घोटिया अम्बा, इस जगह का संबंध महाभारत काल से है। यहाँ पर पांडवों ने कृष्ण की सहायता से 8000 ब्राह्मणों को भोजन कराया था। सबसे बड़ा मेला चैत्र अमावस्या को भरता है। कब? चैत्र अमावस्या को। मानगढ़ धाम मेला मानगढ़ पहाड़ी में है। मानगढ़ धाम मेला मानगढ़ पहाड़ी में भील जनजाति के सर्वाधिक लोग आते हैं मानगढ़ मेले में, और इसको आदिवासियों का मेला भी कहा जाता है। ठीक है, ये मानगढ़ पहाड़ी में है, आदिवासियों का मेला है, भील जनजाति के लोग सर्वाधिक आते हैं। मार्गशीर्ष पूर्णिमा मेला लगता है। मार्गशीर्ष पूर्णिमा में यहाँ पर मेला लगता है फ्रेंड। ठीक है, अब हम बात करेंगे छीज। छीज क्या है? ब्रह्मा मंदिर है। छीज के अंदर ब्रह्मा मंदिर है। शाह रावल जगमाल जगमाल द्वारा बनाया गया था। चार मुखी प्रतिमा के लिए प्रसिद्ध है। छींच में क्या है फ्रेंड? ब्रह्मा मंदिर है और शाह जो है ये जगमाल, शाह जगमाल द्वारा बनाया गया था और चार मुखी मूर्ति के लिए प्रसिद्ध है। जो ब्रह्मा जी की मूर्ति है वो चार मुखी मूर्ति है, उसके लिए छींच प्रसिद्ध है। आनंदपुर व भूकिया सोने के उत्खनन के लिए प्रसिद्ध है। आनंदपुर और भूकिया, भूकिया और आनंदपुर जो दो ऐसे जगह मिले हैं जो सोने के उत्पादन या सोने के उत्खनन, सोने का उत्खनन यहाँ से किया जा रहा है। कहाँ से? आनंद नगर व भूकिया से सोने का उत्खनन के लिए प्रसिद्ध है। बोड़खेरा माही बजाज सागर बांध स्थित है। क्या है यहाँ पर? माही बजाज सागर बांध स्थित है बोरखेरा के अंदर। बोरखेरा में माही बजाज सागर बांध स्थित है। फिर है कलिंजरा। कलिंजरा में क्या है? जैन मंदिर है जो ऋषभ देव जी को समर्पित है, हिरन नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, कलिंजरा जैन मंदिर है। कलिंजरा क्या है फ्रेंड? एक जैन मंदिर है और ये ऋषभ देव जी को समर्पित है। ठीक है, हिरन नदी के पद पर ये स्थित है, के तट पर स्थित है। बांसवाड़ा की अब नदियों के बारे में हम बात करेंगे फ्रेंड। तो बांसवाड़ा के जो भी स्थान विशेष थे फ्रेंड वो कंप्लीट हो गए हैं। एक बार हम उनका क्विक रिव्यू कर लेते हैं जिससे हमें वो चीजें याद हो जाए। पहला आता है अर्थुना, परमार शासकों की राजधानी अर्थुना। 56 का मैदान बांसवाड़ा प्लस प्रतापगढ़ के जो माही नदी का बहाव क्षेत्र है उसको 56 का मैदान कहते हैं। कांठल बांसवाड़ा प्लस प्रतापगढ़ के माही नदी के किनारे का जो स्थान है उसको कांठल कहा जाता है। तलवाड़ा, यहाँ का जो सूर्य मंदिर है और लक्ष्मी नारायण मंदिर बहुत अधिक प्रसिद्ध है। त्रिपुरा सुंदरी जिसे तुरताई माता या तुराई माता कहा जाता है, उनका मंदिर भी यहाँ पर है। फिर हम बात करें कल्ला जी का मेला। बांसवाड़ा जिले में कल्ला जी के 100 मंदिर हैं। मेला नवरात्रा के ठीक पहले जो संडे आता है, संडे रविवार आता है, उसमें ये मेला भरता है। और गोपीनाथ का गड्ढा जो है वहां पर, गोपीनाथ का गड्ढा गांव जो है वहां पर ये मेला भरा जाता है। फिर हम बात करेंगे कुशलगढ़। सूर्य की किरणें 21 जून को यहाँ पर तिरछी गिरती है। कुशलगढ़ में क्या है, सूर्य की जो किरणें हैं वो 21 जून को सीधी गिरती है। फिर हम बात करेंगे भवानपुरा, संत अब्दुल्ला पीर की दरगाह। संत अब्दुल्ला पीर की दरगाह है भवानपुरा के अंदर। घोटिया अंबा, इस जगह का संबंध महाभारत काल से है। पांडवों ने कृष्ण की सहायता से, पांडवों ने श्री कृष्ण की सहायता से यहाँ पर 8000 ब्राह्मणों का भोजन कराया था। ठीक है, सबसे बड़ा मेला चैत्र अमावस्या में लगता है। कब? चैत्र अमावस्या में। मानगढ़ धाम मेला, मानगढ़ पहाड़ी पर आदिवासियों का ये मेला है। ठीक है, आदिवासियों कुंभ कहा जाए तो फ्रेंड वो है वेनेश्वर धाम नवाटापुरा गांव के अंदर ठीक है, लेकिन अगर ये मेले की बात करी जाए तो ये क्या होगा, भील जनजाति के सर्वाधिक लोग जो है सर्वाधिक लोग आते हैं, भील जनजाति के सर्वाधिक लोग होते हैं और इसको आदिवासियों कुंभ ना कहकर आदिवासियों का मेला कहा जाता है फ्रेंड। ठीक है, मानगढ़ धाम मेला मानगढ़ पहाड़ी पर भील जनजाति के सर्वाधिक लोग आते हैं और आदिवासियों का ये मेला है। माघ शीर्ष पूर्णिमा को मेला लगता है। कब लगता है? माघ शीर्ष पूर्णिमा को। छींच ब्राह्मण देव मंदिर है, ब्रह्मा का मंदिर। छींच जो है वो ब्रह्मा का मंदिर है। दूसरा जगमाल द्वारा बनाया गया है। कौन बनाया है? निर्माण जो है इसका जगमाल द्वारा किया गया है। उसके बाद चार मुखी प्रतिमा के लिए प्रसिद्ध है। जो ये है चार मुखी प्रतिमा के लिए प्रसिद्ध है। ब्रह्मा जी की जो मूर्ति है वो चार मुखी मूर्ति लगी हुई है। आनंदपुर व भूकिया सोने के उत्खनन के लिए प्रसिद्ध है। आनंदपुर और भूकिया के अंदर अभी रिसेंटली सोने के उत्खनन के लिए हमें खाने मिल गई है। ठीक है, उसके बाद बोरखेड़ा। बोरखेड़ा माही बजाज सागर बांध स्थित है। बोरखेड़ा में माही बजाज सागर बांध स्थित है। ठीक है, माही बजाज सागर बांध जो है वो बोरखेड़ा में स्थित है। कलिंजरा क्या है? जैन मंदिर है जो ऋषभ देव जी को समर्पित है। कौन सा? कलिंजरा जो है जैन मंदिरों का समूह है जो कि ऋषभ देव जी को समर्पित है और हिरन नदी के तट पर स्थित है। और कौन सी नदी के तट पर? हिरन नदी के तट पर। कलिंजरा जो है एक जैन मंदिर है जो ऋषभ देव जी को समर्पित है और ये हिरन नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट है फ्रेंड बांसवाड़ा की नदियां। अब हम जो है फ्रेंड बांसवाड़ा की जो नदियों के बारे में डिस्कस करेंगे दोस्तों। ठीक है, बांसवाड़ा में जो नदी है पहला है माही नदी। बांसवाड़ा में खाटू गांव से राज्य में प्रवेश करती है तथा बांसवाड़ा व प्रतापगढ़ की सीमा पर बहती हुई गुजरात की खंबात की पहाड़ी में अपना जल गिराती है। दक्षिण राजस्थान की स्वर्ण रेखा कहलाती है ये। ठीक है, तो बांसवाड़ा की नदी में सबसे इंपॉर्टेंट नदी जो है वो है माही नदी। माही नदी जो है बांसवाड़ा में खाटू गांव से राज्य में प्रवेश करती है। कहाँ से? खाटू गांव से राज्य में प्रवेश करती है तथा बांसवाड़ा व प्रतापगढ़ की सीमा पर बहती हुई गुजरात की खंबात की खाड़ी में अपना जल गिराती है। ठीक है, आप ये ध्यान रखो, बांसवाड़ा में खाटू गांव से जो है प्रवेश करती है और बांसवाड़ा व प्रतापगढ़ की सीमा पर बहती हुई गुजरात की जो खंबात की खाड़ी है उसमें ये अपना जल गिराती है। कौन सी नदी है? माही नदी। अब देखो दक्षिण राजस्थान दक्षिण राजस्थान की यह स्वर्ण रेखा कहलाती है। क्या है? दक्षिण राजस्थान की यह स्वर्ण रेखा कहलाती है दोस्तों। दूसरा है अनास नदी। उद्गम जो है मध्य प्रदेश से, राज्य में प्रवेश जो है वो बांसवाड़ा जिले से होता है। कहाँ से होता है? बांसवाड़ा जिले से राज्य में प्रवेश करती है दोस्तों। ठीक है, पहली हमने पढ़ा माही नदी, दूसरा हमने पढ़ा अनास नदी, तीसरा हम पढ़ रहे हैं एराव नदी। एराव नदी जो है उसका उद्गम प्रतापगढ़ से होता है। बांसवाड़ा में माही नदी में ये नदी मिल जाती है। एराव नदी का उद्गम प्रतापगढ़ से होता है और बांसवाड़ा में माही नदी में ये नदी मिल जाती है दोस्तों। क्लियर हो गया। अब हम एक बार इसका क्विक रिव्यू कर लेते हैं दोस्तों। जो बांसवाड़ा की नदियां हैं उनके ऊपर, बांसवाड़ा की नदियों में पहला है माही नदी। बांसवाड़ा के खाटू गांव से प्रवेश करती है और बांसवाड़ा व प्रतापगढ़ की सीमा पर बहती हुई गुजरात के खंबात की खाड़ी में जाकर अपना पानी गिराती है। और दक्षिण राजस्थान की यह स्वर्ण रेखा है। अगर आपसे पूछा जाए दक्षिण राजस्थान की स्वर्ण रेखा कौन सी नदी को कहा जाता है, तो आप बोलोगे माही नदी को कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करेंगे अनास नदी। अनास नदी का उद्गम मध्य प्रदेश से होता है और ये राज्य में प्रवेश करती है और मध्य प्रदेश से उद्गम है और राजस्थान में ये प्रवेश बांसवाड़ा जिले से करती है। फिर हम बात करेंगे एराव नदी। एराव नदी का उद्गम प्रतापगढ़ से होता है और बांसवाड़ा में माही नदी में ये नदी मिल जाती है। एराव नदी जो है उसका उद्गम प्रतापगढ़ से होता है, बांसवाड़ा में माही नदी में जाकर ये नदी मिल जाती है दोस्तों। ठीक है, अब हम जो है बांसवाड़ा के बांध परियोजनाओं के ऊपर डिस्कस करेंगे दोस्तों। ठीक है, तो आप देख रहे हो दोस्तों मैं एक एक चीज जो है आपको क्लियर करवा रहा हूं। तो मैं आपसे एक ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आता है फ्रेंड तो आप लाइक करें, और अगर आपको कुछ कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हो दोस्तों। ठीक है, अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए दोस्तों तो मैं आपको ये पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा। आप मुझे उसके लिए कमेंट करना या व्हाट्सएप नंबर मैं आपको शेयर कर दूंगा, आप मुझे व्हाट्सएप करना, मैं आपको ये सारे पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, तो बांध परियोजनाएं, बांध परियोजना क्या है दोस्तों? माही बजाज सागर बांध व कागदी पिकअप बांध जो है प्रमुख बांध परियोजना है। आपसे ये पूछा जा सकता है कि माही बजाज सागर बांध कहाँ पर है, तो माही बजाज सागर बांध तो आप बोल सकते हो कि बांसवाड़ा के अंदर है, क्योंकि माही नदी बांसवाड़ा से बहती है, तो ये उसके नाम पर क्लियर है। फिर एक आता है कागदी पिकअप बांध। कागदी पिकअप बांध भी बांसवाड़ा के अंदर है, ये चीज ध्यान रखने वाली है। ठीक है, तो ये बांध परियोजना है। फिर है माही महोत्सव। माही महोत्सव किसके द्वारा? पर्यटन विभाग द्वारा 2008 से कराया जा रहा है। माही महोत्सव कहां पर? बांसवाड़ा के अंदर पर्यटक विभाग द्वारा कराया जा रहा है।
अब हम कृषि विशेष के बारे में देख रहे हैं फ्रेंड, जो बांसवाड़ा की कौन कौन सी कृषि यहाँ पर विशेष है। सर्वाधिक क्षेत्रफल जो है वो है अरहर, चावल और धान व धान का। अरहर, चावल व धान व सन का जो है वो सर्वाधिक है। उसके बाद है सर्वाधिक उत्पादन अरहर, केला, बांस और सहतूत। अरहर, केला, बांस और सहतूत का सर्वाधिक उत्पादन होता है। सर्वाधिक क्षेत्रफल तो है अरहर का, चावल का और धान का। अरहर, चावल और धान का जो है सर्वाधिक क्षेत्रफल है दोस्तों। और सर्वाधिक उत्पादन की अगर बात करें तो है केला, अरहर, बांस और सहतूत। बांस को यहाँ पर हरा सोना कहा जाता है। बांसवाड़ा के अंदर बांस को हरा सोना कहा जाता है क्योंकि बांस की यहाँ पर सबसे ज्यादा जो है उत्पादन होता है, इसलिए ही बांस की अधिकता के कारण ही इस सिटी का नाम, इस जिले का नाम बांसवाड़ा पड़ा और बांस को यहाँ पर हरा सोना कहा जाता है। उद्योग कौन कौन से उद्योग है बांसवाड़ा में? सूती वस्त्र उद्योग मिल है, बांसवाड़ा सिंथेटिक्स है, बांसवाड़ा फैब्रिक्स है और मिनी सीमेंट कारखाना भी है बांसवाड़ा के अंदर। ठीक है, अगर उद्योग की बात करें तो सूती वस्त्र उद्योग मिल, बांसवाड़ा सिंथेटिक्स, बांसवाड़ा फैब्रिक्स और मिनी सीमेंट कारखाना भी है यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, तो एक बार हम इसका क्विक रिव्यू कर लेते हैं। जो हमने क्या पढ़ा, बांसवाड़ा की जो नदियां हैं उसमें पहली नदी है माही नदी। माही नदी बांसवाड़ा के खाटू गांव से प्रवेश करती है और बांसवाड़ा व प्रतापगढ़ से बहती हुई गुजरात की खंबात की खाड़ी में अपना जो जल है वो गिराती है। ठीक है, फिर हम बात करेंगे दक्षिणी राजस्थान की, इसको स्वर्ण रेखा कहा जाता है दोस्तों। फिर हम बात कर रहे हैं अनास नदी। अनास नदी का उद्गम मध्य प्रदेश से होता है और राजस्थान में बांसवाड़ा जिले के अंदर इसका जो है समापन होता है। नहीं सॉरी, बांसवाड़ा जिले से ये प्रवेश करता है। अनास नदी जो है दोस्तों मध्य प्रदेश से उद्गम और राजस्थान में प्रवेश बांसवाड़ा जिले से होता है। क्लियर है। नेक्स्ट देखो एराव नदी। एराव नदी का उद्गम प्रतापगढ़ से होता है और बांसवाड़ा में माही नदी में जाकर ये मिल जाती है। फिर हम बात करेंगे बांध परियोजना। माही सागर बांध और कागदी पिकअप बांध। कागदी पिकअप बांध जो है ये बांसवाड़ा की प्रमुख बांध परियोजनाएं हैं। कौन कौन सी? माही बजाज सागर बांध और कागदी पिकअप बांध। ठीक है, फिर हम बात करेंगे माही महोत्सव। पर्यटक विभाग द्वारा 2008 में कराया जाता है, 2008 से कराया जा रहा है माही महोत्सव बांसवाड़ा के अंदर। किसके द्वारा? पर्यटन विभाग द्वारा। ठीक है, अब कृषि विशेष की अगर हम बात करें तो अरहर, चावल और धान का सर्वाधिक क्षेत्रफल है। सर्वाधिक उत्पादन केला, अरहर और बांस का। बांस को बांसवाड़ा के अंदर हरा सोना कहा जाता है। क्या कहते हैं दोस्तों? हरा सोना कहा जाता है। क्लियर है। नेक्स्ट देखो, उद्योग की अगर हम बात करें तो यहाँ पर सूती वस्त्र उद्योग मिल, बांसवाड़ा सिंथेटिक, बांसवाड़ा फैब्रिक और मिनी सीमेंट कारखाना जो है वो प्रसिद्ध है। सूती वस्त्र उद्योग मिल्स, बांसवाड़ा सिंथेटिक, बांसवाड़ा फैब्रिक्स और मिनी सीमेंट कारखाना। ठीक है, अब हम खनिज क्षेत्र के ऊपर हम डिस्कस करेंगे दोस्तों। जो बांसवाड़ा के खनिज है तो मैग्नीज के सर्वाधिक भंडार मिले हैं। बांसवाड़ा से हमें मैग्नीज के सर्वाधिक भंडार मिले हैं। आनंदपुरा, भूकिया, संजोला, मानपुर व डाबोचा में सोने के नए क्षेत्र खोजे गए हैं। कहाँ कहाँ? आनंदपुर, भूकिया, संजेला, मानपुर व डबोचा के अंदर सोने के नए क्षेत्र खोजे गए हैं। संगमरमर, घिया पत्थर, रॉक फारफेस्ट, डोलोमाइट व यूरेनियम जो है भरपूर मात्रा में मिलते हैं। संगमरमर, घिया पत्थर, रॉक फास्फेट, डोलोमाइट व यूरेनियम जो है यहाँ पर भरपूर मात्रा में मिलते हैं दोस्तों। ठीक है, फिर हम बात करेंगे नापला गांव। नापला गांव में माही के किनारे परमाणु विद्युत गृह है। नापला गांव में माही के किनारे, नापला जो गांव है वहां पर माही के किनारे, माही नदी जो है, माही नदी किनारे परमाणु विद्युत गृह है। ठीक है, इंडो गोल्ड लिमिटेड नामक ऑस्ट्रेलियाई फर्म ने यहाँ पर स्वर्ण भंडार की खोज की है। किसने? इंडो गोल्ड लिमिटेड जो ऑस्ट्रेलियाई फर्म है, उन्होंने यहाँ पर स्वर्ण भंडारों की खोज की है दोस्तों। ठीक है, तो खनिज क्षेत्र में क्या क्या इंपॉर्टेंट है? मैग्नीज के सर्वाधिक भंडार बांसवाड़ा में है। आनंदपुर, भूकिया, संजेला, मानपुर व डबोचा में सोने के नए क्षेत्र खोजे गए हैं। संगमरमर, घिया पत्थर, रॉक फारफेस्ट, डोलोमाइट व यूरेनियम के भरपूर मात्रा यहाँ पर मिलती है। नापला गांव में माही के नदी किनारे, नापला गांव में माही नदी के किनारे परमाणु विद्युत गृह है। इंडो गोल्ड लिमिटेड नामक जो कंपनी है वो ऑस्ट्रेलिया फर्म है, ऑस्ट्रेलिया की है, और उन्होंने जो है बांसवाड़ा के अंदर स्वर्ण भंडारों की खोज की है। अब हम जो इंपॉर्टेंट फैक्ट या नवीनतम तथ्य जो जो जुड़ के आए हैं उनके बारे में हम देखना चाहेंगे फ्रेंड। जनसंख्या सर्वाधिक यहाँ पर कौन सा है? ईसाई धर्म का जो जनसंख्या सब वाला जिला है, सर्वाधिक ईसाई जनसंख्या वाला जिला है। ईसाई जो धर्म है उनके लोग जो है बांसवाड़ा में सबसे ज्यादा रहते हैं। 0 से 6 आयु वर्ग में सर्वाधिक लिंगानुपात 934 है, 934 है। 0 से 6 में अगर सर्वाधिक लिंगानुपात की बात करी जाए तो वो 934 है और वो बांसवाड़ा का है। ठीक है, 0 से 6 आयु के अंदर जो सर्वाधिक लिंगानुपात है। फिर हम बात करेंगे 2011 में सबसे कम पुरुष साक्षरता वाला जिला है ये, सबसे कम पुरुष साक्षरता वाला जिला 2011 में सबसे कम पुरुष साक्षरता वाला जिला। राजस्थान में सोने के भंडार जो है वो हमें बांसवाड़ा से ही मिले हैं। सर्वाधिक सागवान के वृक्ष यहाँ पर मिलता है। देखो सोने के भंडार बांसवाड़ा में सर्वाधिक मिले हैं। दूसरा सर्वाधिक सागवान के जो वन हैं वो भी आपको यहीं से मिलेंगे। 70% आदिवासी भील निवासी करते हैं। 70% आदिवासी भील यहाँ पर निवास करते हैं। कहाँ पर? बांसवाड़ा में 70% आदिवासी भील। मत्स्य बीज फार्म भीमपुरा में है। मत्स्य जो बीज फार्म है वो भीलपुरा में है। बतख व चूजा केंद्र भी है। बतख व चूजा केंद्र भी है। न्यूनतम दूध उत्पादक जिला, सबसे कम जो है दूध उत्पादन की वाला जिला है ये बांसवाड़ा। सर्वाधिक देसी मुर्गियां भी यहाँ पर पाई जाती है। सर्वाधिक जो देसी मुर्गियों की बात की जाए तो वो भी बांसवाड़ा में पाई जाती है। मक्का, चावल व सोयाबीन अनुसंधान केंद्र स्थापित है। क्या क्या? मक्का, चावल व सोयाबीन अनुसंधान केंद्र। गोपेश्वर मेला घाटोल गांव। गोपेश्वर मेला कहाँ पर? घाटोल गांव में कार्तिक पूर्णिमा में मेला लगता है। कब? कार्तिक पूर्णिमा में मेला भरा जाता है। कहाँ पर? घाटोल गांव में गोपेश्वर मेला। फिर हम बात करेंगे नंदनी माता तीर्थ स्थल मेला नवरात्रों में, और कहाँ मेला जो है नवरात्रों में पत्थरों से बनाया जाता है। घरौंदे जो है पत्थरों से बनाए जाते हैं। ठीक है, नंदनी माता का तीर्थ स्थल जो है मेला नवरात्रों में लगता है और जो घरौंदे हैं वो पत्थरों से बनाए जाते हैं। आनंद सागर झील बांसवाड़ा के शासकों, बांसवाड़ा के जो महाराज है, शासन करते शासक है, उनकी छतरियां यहाँ पर है। कहाँ पर? आनंद सागर झील में है दोस्तों। ठीक है, तो हमने इंपॉर्टेंट फैक्ट अभी पढ़ लिए हैं, एक बार हम इसका क्विक रिव्यू कर लेते हैं। बांसवाड़ा में आपको सर्वाधिक ईसाई धर्म को मानने वाले लोगों की जनसंख्या अधिक मिलेगी। दूसरी चीज, 0 से 6 वर्ष की आयु का जो लिंगानुपात है वो है 934 और वो सर्वाधिक सबसे ज्यादा बांसवाड़ा के अंदर ही है। 2011 में सबसे कम पुरुष साक्षरता वाला जिला की अगर बात की जाए दोस्तों तो वो एकमात्र जिला बांसवाड़ा है, सबसे कम पुरुष साक्षरता वाला जिला। ठीक है, सोने, राजस्थान में सोने के भंडार जो है वो बांसवाड़ा से मिले हैं। सर्वाधिक सागवान के वर्ण कहाँ मिलते हैं? बांसवाड़ा में मिलते हैं। 70% आदिवासी जो है वो भील, आदिवासी भील वो यहीं पर निवास करते हैं। 70% आदिवासी भील बांसवाड़ा में निवास करते हैं। मत्स्य बीज फार्म भीमपुरा में है। बतख व चूजा केंद्र बांसवाड़ा में है, भीमपुरा में है। मत्स्य बीज फार्म भीमपुरा में है। बतख व चूजा केंद्र भी है यहाँ पर। न्यूनतम दूध उत्पादक जिला, सबसे कम जो है दूध का उत्पादन वो बांसवाड़ा में होता है। सबसे ज्यादा सर्वाधिक देसी मुर्गियां जो है वो बांसवाड़ा में पाई जाती है। मक्का, चावल और सोयाबीन अनुसंधान केंद्र भी यहाँ पर स्थापित किया गया है दोस्तों। गोपेश्वर मेला घाटोल गांव, गोपेश्वर मेला कहाँ पर फ्रेंड? घाटोल गांव के अंदर कार्तिक पूर्णिमा को मेला भरा जाता है। कहाँ पर लिखता है मेला? घाटोल गांव में। नंदनी माता तीर्थ स्थल जो है मेला नवरात्रों में घरौंदों में पत्थरों, घरौंदे जो है पत्थरों के बनाए जाते हैं। आनंद सागर झील जो है फ्रेंड वो बांसवाड़ा के शासकों की छतरियां है यहाँ पर। आनंद सागर झील के अंदर बांसवाड़ा के जो शासक है उनकी छतरियां हैं यहाँ पर दोस्तों। ठीक है फ्रेंड, तो ये जो बांसवाड़ा जिला है ये पूरा कंप्लीट हो गया है दोस्तों। हमने इसके अंदर बांसवाड़ा की स्थापना, उपनाम, बांसवाड़ा की स्थापना जगमाल द्वारा की गई है, उपनाम देखा, स्थानों के ऊपर जो भी स्थान विशेष है उनका डिटेल में एनालिसिस किया है। बांसवाड़ा की जो नदियां हैं उनके ऊपर हमने डिस्कस किया है। ठीक है, बांध परियोजनाओं के ऊपर हमने डिस्कशन किया है दोस्तों। उद्योग परियोजना, उद्योग जो है, कृषि विशेष, खनिज क्षेत्र और जो नवीनतम फैक्ट ऐड हुए हैं उनके बारे में हमने देखा है। तो इस तरह से जो ये बांसवाड़ा जिला है वो कंप्लीट हो गया है दोस्तों। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों तो प्लीज़ आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, सो that आपको जो है राजस्थान जिला दर्शन के जो वीडियोस मिलते रहें फ्रेंड। ठीक है, तो आज के लिए हम क्लोज करते हैं फ्रेंड। Thank you friend, आपने हमें टाइम दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Have a nice day, bye bye.